Hello everyone, welcome to Ugipurclasses. आज के वीडियो में कक्षा नौ के varshikparikshakakshaaathvin 2024 के math के पेपर को हल करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने ही आने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि निम्नलिखित में से कौन सा अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है, यहाँ पर आपको पूछा क्या है, अपरिमेय पूछा है। तो अगर हम करड़ी में चार की बात करते हैं तो इसका दो हो जाएगा परिमेय संख्या, यह भी तीन हो जाएगा परिमेय संख्या, यह भी चार हो जाएगा परिमेय संख्या, जबकि करड़ी में तीन बाहर नहीं निकलेगा तो यह आपका अपरिमेय संख्या हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पर दिया हुआ कि तीन प्लस करड़ी में दो और तीन माइनस करड़ी में दो का मान ज्ञात करना है। तो यह आपका फार्मूला होता है ए प्लस बी और A minus B, A square minus B square होता है। अगर आप करड़ी में तीन का स्क्वायर करेंगे तो तीन आएगा, दो का स्क्वायर करेंगे तो दो आएगा, घटाएंगे तो वन आएगा। इसका ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तीसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं, तो इसका आपको मान ज्ञात करना है। कह रहा है कि 0.3 के ऊपर बार है, तो ऐसा क्वेश्चन पूछे तो आपको सिंपली चौंतीस लिख लेना है। जिस संख्या के ऊपर बार है उसके लिए नौ लिखेंगे और जिस संख्या के ऊपर बार नहीं है उसके लिए जीरो लिखेंगे। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। कितना, बी राइट आंसर हो जाएगा। क्यों राइट हो जाएगा, क्योंकि जिसके ऊपर बार नहीं होता है उसी को क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं और उसको ऐसे लिख देते हैं। तो आपका इकतीस बटे कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, इकतीस बटे नब्बे। तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही, बी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया हुआ कि x square minus four y square का गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो इसका आपको हो जाएगा यक्स माइनस वाई एक कोष्टक में, दूसरे कोष्टक में यक्स माइनस टू वाई, कितना हो जाएगा यक्स प्लस टू वाई और यक्स माइनस टू वाई। क्यों होगा, क्योंकि आपका फार्मूला होता है A square minus B square, तो इसको square x square minus two y square को हल कर देंगे तो इसका आपका उत्तर आ जाएगा। उसके बाद पांचवा नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि इतने में आपको यक्स माइनस वन से भाग देने पर शेषफल क्या आएगा। तो ऐसा क्वेश्चन पूछे तो सिंपल आपको क्या करना है, इसी को हल कर लेना है। यक्स माइनस वन बराबर जीरो करेंगे और यक्स बराबर आपका वन आ जाएगा। तो इसी संख्या में, इसी बहुपद में आपको यक्स का मान वन पुट कर देना है। वन पुट करेंगे तो यहाँ से वन हो जाएगा और यहाँ से भी आपका वन आ जाएगा, यहाँ से आपका टू आ जाएगा, यहाँ से आपका वन आ जाएगा, यहाँ से आपका वन आ जाएगा। दो यहाँ से दो कितना होता है, चार होता है, चार दो छः, तो आपका शेषफल आपका कितना आ जाएगा, शेषफल आपका छः आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि यदि पी एक्स बराबर five x square minus three x plus seven है तो पी टू का आपको मान ज्ञात करना है। तो ऐसा क्वेश्चन पूछे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जहां पर यक्स है वहां पर आपको टू पुट करने के लिए करा है, तो यहाँ से आपको टू पुट करना है। तो फाइव टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, माइनस थ्री गुणे टू प्लस सेवन हो जाएगा, यहाँ से चार पच्चीस बीस हो जाएगा, माइनस तीन दूने छः हो जाएगा, प्लस सेवन हो जाएगा और बीस सात आपका सत्ताईस माइनस छः और सत्ताईस में छः घटाएंगे तो इक्कीस आएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाता है। सेवन नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि समीकरण यक्स प्लस थ्री वाई बराबर दस है, संतुष्ट करने वाला समीकरण आपको ज्ञात करना है। ऐसा क्वेश्चन पूछे तो इसमें से आपको ऑप्शन रखकर पुट कर लेना है, जिसका बराबर आ जाए वही आपका उत्तर हो जाएगा। पहला ऑप्शन पुट करते हैं तो यक्स का मान चार रखेंगे और वाई का मान दो रखेंगे तो तीन दूना छः और यहाँ से दस हो जाता है। पहला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, यही क्या हो रहा है, संतुष्ट कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, किसी रैखिक समीकरण में चर की उच्चतम घात हो सकती है। यहाँ पर आपका क्या पूछा है कि किसी रैखिक समीकरण में चर की उच्चतम घात क्या हो सकती है, तो चर की उच्चतम घात कुछ भी हो सकती है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। उसके बाद नौवां नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ कि निम्न में से कौन सा पूरक कोण का युग्म नहीं है। पूरक कोणों का मतलब होता है जिन दो कोणों का योगफल 90 डिग्री के बराबर होता है उसे पूरक कोण कहते हैं। इन दोनों को जोड़ेंगे तो 90 डिग्री के बराबर आएगा, लेकिन ये 180 डिग्री के बराबर आएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यह संपूरक कोण है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ कि 80 का प्रतिवर्ती कोण ज्ञात कीजिए। प्रतिवर्ती कोण का मतलब होता है जब पूछे तो आपको 360 में से क्या करना है, 80 को माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा 280 डिग्री, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितना होता है, तो समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण आपका 60 डिग्री होता है। कितना? 60 डिग्री होता है। इसका ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन दिया हुआ कि त्रिभुज एबीसी में कोण ए बराबर 30 डिग्री और बी बराबर 120 डिग्री है, तो सी का मान ज्ञात कीजिए। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 डिग्री के बराबर होता है। दो कोण यहाँ पर दिया हुआ है तो 120 और 30 आपका 150 हो जाएगा और 180 घटाएंगे तो 30 डिग्री आपका नेक्स्ट कोण यानी तीसरा कोण आ जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ कि वृत्त की समान जीवाएं केंद्र पर समान कोण आंतरित करती हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या कहलाती है, तो वृत्त की जो सबसे बड़ी जीवा होती है वह व्यास कहलाती है, इसका ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने दिया कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, तो समबाहु क्षेत्रफल का क्षेत्रफल होता है कड़ी में तीन बटा चार भुजा स्क्वायर, इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि त्रिभुज की भुजाएं 40 सेमी, 70 सेमी और 90 सेमी है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहाँ से आपको क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए under root S, S minus A और यस माइनस बी और यस माइनस सी लगाना है। क्या S minus C upon four A. S बराबर होता है आपका A plus B plus C upon two. तो यहाँ से आपको यस का मान ज्ञात करके क्षेत्रफल आपको ज्ञात कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दिया हुआ कि एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल 616 सेमी स्क्वायर है, तो उसकी आपको त्रिज्या ज्ञात कर लेना है। तो गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है आप सभी जानते हैं कि चार बटा तीन पाई आर क्यूब, कितना चार बटा तीन पाई आर क्यूब इक्वल टू एक सौ सोलह। तो इसको आपको हल करके आपको आर का मान ज्ञात कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने दिया कि शंकु का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कीजिए। तो शंकु का जो संपूर्ण पृष्ठ होता है टू पाई आर कोष्टक में एच प्लस आर होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है कि एक पासे को फेंकने पर चार से बड़ा अंक आने की प्रायिकता आपको ज्ञात करना है। बीस नंबर क्वेश्चन है कि सिक्के को फेंकने पर चित आने की प्रायिकता वन अपान टू होती है, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका एक बटा दो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं दिया हुआ कि क्या शून्य एक परिमेय संख्या होती है, इससे आप क्या समझते हैं, इसको आपको हल कर लेना है और इसका आपको गुणनखंड कर लेना है। तो इन सभी क्वेश्चनों को मैं आपको शो करा देता हूँ, इसको आप हल कर लीजिए। इसका सेकंड पार्ट में आपको आंसर मैं बता दूंगा, अभी आप इसको हल कर लीजिए जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपका एग्जाम होने वाला है तो यह आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सभी क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से हल कर लीजिए। मैं मिलता हूँ इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।